Hello friends, welcome to Ezee study. दोस्तों क्लास 11 सेक्शन बी, दोस्तों सेट बी आपके सामने हम लेकर के आ चुके हैं दोस्तों, जो कि 100% रियल है दोस्तों, 100% रियल है आपका सेट बी हम आपके सामने लेकर के आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, अंग्रेजी का कक्षा 11वीं सेट बी, सेट ए हम आपको पहले ही दे चुके हैं दोस्तों, और उसका पूरा सॉल्यूशन भी आपको टेलीग्राम पर दे चुके हैं। आज हम आपको बताएंगे दोस्तों सेट बी का जो है आपका रियल क्वेश्चन पेपर। आप देख सकते हैं दोस्तों क्लास 11 क्वार्टरली एग्जामिनेशन 2022 एंड 23 का सेट बी है दोस्तों, आपके सामने आ चुका है दोस्तों, आप देख सकते हैं। अब आइए फटाफट से देख लेते हैं क्वेश्चन पेपर। दोस्तों क्वेश्चन पेपर थोड़ा आपको कमज़ोर दिख रहा होगा, क्योंकि अब अगर कहीं से फ़ोटो खींच रहे हैं दोस्तों, इतना जल्दी जल्दी में फ़ोटो खींचना पड़ता है कि इतना ज़्यादा क्लियर नहीं आता, लेकिन फिर भी आपको बहुत ज़्यादा क्लियर दिख रहा है दोस्तों। आप लोग अपनी वीडियो क्वालिटी बढ़ा लीजिए और आपको इसका पूरा पीडीएफ दोस्तों 100% रियल पीडीएफ जो है इस वीडियो का आपको हम टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा रहे हैं, और टेलीग्राम पे ही अब से आधे घंटे के अंदर अंदर इस पूरे सेट का हम आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा देंगे। तो आपको किसी भी प्रकार से दिक्कत नहीं लेनी, बस आप पूरा पेपर देख लीजिए, एक बार आपने नज़र में घुमा लीजिए कि आखिर आज के आपके क्वेश्चन पेपर में कौन-कौन से प्रश्न जो है पूछे जाने हैं। कक्षा 11वीं सेट बी वाले देख लीजिए। तो सबसे पहले आपका है read the following passage and answer the question in a below of comprehension in the passage. आपके 10 नंबर का पैसेज है, आप देख सकते हैं दोस्तों। इसी पैसेज के आधार पे आपसे 10 ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे। आपका ये पूरा पैसेज है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अच्छी एक बार वीडियो रोक कर भी आप पूरा पढ़ लीजिए, ठीक। उसके बाद आगे बढ़ेंगे अपन, देखेंगे क्वेश्चन आंसर दोस्तों। तो आप ये देख सकते हैं आपके यहाँ से जो है क्वेश्चन आंसर चालू हो जाते हैं। और आपके ये दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 8 क्वेश्चन इसका एक पेज जो है मिसिंग है दोस्तों, तो उसको हम लोग बहुत जल्दी आपके सामने लेकर के आ जाएंगे टेलीग्राम पे। अभी केवल इसके 2 ही क्वेश्चन हैं दोस्तों, लेकिन आप अगर आपकी बुक में कहीं पे ये को पोस्टर ये है पैसेज है दोस्तों, तो आप लोग इसको बुक से तैयार कर लीजिए दोस्तों, ठीक। आगे बढ़ेंगे, अब सेकंड नंबर देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इसी का सेकंड है दोस्तों। आपको ये देखिए, आपका ये पैसेज यहाँ पे चालू होता है, सेकंड पैसेज यहाँ से चालू होता है दोस्तों। इसमें आपको सुटेबल नोट, टाइटल और इसकी समरी बनानी है दोस्तों। आप लोग इसको पढ़ लीजिए, इसका आपको नोट मेकिंग समरी है आपकी, यहाँ पे आपको बनाना है, ठीक। आप ये देख सकते हैं पूरा आपका यहाँ पे पैसेज दिया हुआ है, इसी के आधार पे आपको इसका सुटेबल नोट की किस बारे में पैसेज है और उसका टाइटल की आखिर किस मुद्दे का, जिस तरह से पिक्चर का नाम होता है इसी तरह इसका भी एक सुटेबल टाइटल रखना है और उसकी नोट बनाने है और उसको समराइज करना है। अब आगे बढ़ेंगे, देखेंगे सेक्शन बी। दोस्तों हम आपको बता दें इसका पूरा सॉल्यूशन हम आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा देंगे, पूरा पीडीएफ इस वीडियो का, क्वेश्चन पेपर का भी पीडीएफ हम तुरंत तुरंत आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा देंगे। अब देख लेते हैं दोस्तों section B, most important question, question number third. आप देख सकते हैं कि आप क्या, you are the member of eco club, ठीक। Write a notice informing to student about the free plantation drive in your school. तो आप ये इको क्लब के मेंबर हैं, आपको एक नोटिस इन्फॉर्मिंग नोटिस बनानी है अबाउट किसके लिए, स्टूडेंट्स के लिए, ठीक। उसके बाद इसका अथवा दोस्तों प्रिपेयर अ पोस्टर, आपको इसमें एक पोस्टर बनाना है दोस्तों कि इसमें सेव ट्री के बारे में इसमें आपको बताना है अपने इस पोस्टर में। आपको बता दें कि पोस्टर का एक वीडियो हमारा ऑलरेडी बन चुका है, आप लोग उसको देख सकते हैं, अभी अभी चैनल पर मिल जाएगा, ठीक। उसके बाद आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों, तो आपका ये पूरा एड्रेस दिखा है, आपको अपने से इसमें कोई एड्रेस नहीं लिखना है, ये पूरा दिखा कि आप अभिषेक सक्सेना है, आप यहाँ रहते हैं, ठीक, आप की ये जगह है। अब आपको लेटर लिखना है, क्या है, लाउड स्पीकर बैन का लेटर लिखना है दोस्तों, लाउड स्पीकर बैन का आपको इसमें लेटर लिखना है, क्वेश्चन नंबर चार। और क्वेश्चन नंबर चार का अथवा है, आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका यहाँ पे देखिए पूरा एड्रेस दिया हुआ है कि आप क्या हैं, आपको करना है यहाँ पे दोस्तों, आप समर वेकेशन के लिए अपने फ्रेंड को इनवाइट करना है आपको इसके माध्यम से। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं you are Anil Verma residing at twenty Shivaji Nagar Sagar with a letter to your friend Dinesh inviting him to spend summer vacation. तो समर वेकेशन के लिए आपको एक लेटर लिखना है दोस्तों। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, देखेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच है, आपको यहाँ पे आर्टिकल तैयार करना है 120 वर्ड में तीन, आपको इन तीनों में से किसी एक पॉइंट पर आपको आर्टिकल तैयार करना है। पहला है इम्पोजिंग ऑफ, पहला है आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका पहला है important of protecting tree, second है बेनिफिट ऑफ मॉडल टेक्नोलॉजी, इसी प्रकार से third importance of game and sports. इसके अथवा है दोस्तों आपको यहाँ पे रिपोर्ट तैयार करनी है, क्या एनुअल स्पोर्ट्स डे की आपको एक रिपोर्ट तैयार करनी है। तो आप ये देख सकते हैं दोनों में से कोई एक कर सकते हैं। अब आगे बढ़ेंगे, देखेंगे दोस्तों सेक्शन सी है आपका, सेक्शन सी ग्रामराइज सेक्शन है, यहाँ पे आपका फिलिंग इन द ब्लैंक्स है, आप देख सकते हैं पाँच छः क्वेश्चन दिए हुए आपको कोई भी पाँच क्वेश्चन करने हैं, ठीक। आपको बता दें कि इसका पूरा सॉल्यूशन आपसे कुछ ही देर में हम आपको टेलीग्राम पे पीडीएफ के माध्यम से एकदम लिखा लिखाया पूरा आंसर हम आपको दे देंगे दोस्तों। आपको टेंशन की कोई बात नहीं, बस आप क्वेश्चन पेपर देख लीजिए। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे do as directed, आपको कोई पाँच क्वेश्चन करना है। पहला आप देख सकते हैं वी वी डू इट, इसको आपको निगेटिव बनाना है, चेंज इनटू निगेटिव। इसी प्रकार से दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छः दिए हुए आपको जैसे कोई पांच करने हैं। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे सेक्शन डी है आपका। सेक्शन डी में आपका कहता है read the following passage carefully and answer a question given below. यहाँ पे आपका पूरा पैसेज दिया हुआ, इसी के आधार पर नीचे आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप ये देख सकते हैं इस पैसेज के आधार पर आप लोग पैसेज पढ़िए और जब तक आप लोग इसका आंसर, क्योंकि अब दोस्तों आपको कुछ और पढ़ने की जरूरत है नहीं, आपको के सामने पेपर है तो आप केवल और केवल इसी पेपर पर फोकस करिए। यहाँ पे इसके बाद चार क्वेश्चन है, आप लोग इनको देखिए, इनके आंसर ढूंढिए। अगर आपको आंसर मिल जाते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से भी बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का ए है, आपका यहाँ पे पोएम बना हुआ है, आपको इसको पोएम को पढ़ना है और इसी के आधार पर यहाँ पे क्वेश्चन दिए हुए हैं दोस्तों, तो आपको इन क्वेश्चन को सॉल्व करना है। आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर ये पोएम दी हुई है, आपको इसको क्या है, यहाँ नीचे क्वेश्चन है, इसको आपको सॉल्व करना है। उसके बाद इसी का बी, नाइन्थ का बी वाला सेक्शन है, आप देख सकते हैं नाइन्थ का बी है, यहाँ पे भी सेम है, आपका पैसेज दिया हुआ है, आपको पैसेज के आधार पर क्वेश्चन आंसर ढूंढ के और इसके आंसर देने हैं। आप ये देख सकते हैं आपका पोस्टर यहाँ पे पूरा पैसेज यहाँ पे दिया हुआ है और ये नीचे आपके क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे चार क्वेश्चन है इस पैसेज के अंतर्गत, आपको चारों के जवाब ऊपर से ढूंढ के दे देना है। ठीक, आगे बढ़ेंगे, देखेंगे क्वेश्चन नंबर दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पे दोस्तों आपको हम बता दें कि ये कुछ क्वेश्चन नंबर दस, ग्यारह, बारह जो उतना ज़्यादा क्लियर नहीं दिख रहा है, लेकिन क्लियर कुछ तो है दोस्तों। आप ये देख सकते हैं आपका क्वेश्चन तो क्लियर दिख रहे हैं, क्वेश्चन क्लियर दिख रहे हैं तो आप क्वेश्चन फटाफट से ढूंढना चालू कर दीजिए दोस्तों। क्वेश्चन ढूंढना चालू कर दीजिए क्योंकि क्वेश्चन आंसर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप क्वेश्चन आंसर ढूंढना चालू कर दीजिए। यही क्वेश्चन आपको ढूंढने हैं, अब इससे ज़्यादा तो आपको कुछ पढ़ाई करनी नहीं है, तो आप फटाफट से देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर दस में आपको क्या करना है, कोई पाँच क्वेश्चन करना है, आपके यहाँ पे छः क्वेश्चन दिए हुए, कोई पाँच क्वेश्चन करना है, इसमें आपको कोई तीन करना है, चार दिए हुए हैं। आप लोग इनको फटाफट से ढूंढ लीजिए और इनका को याद करना चालू कर दीजिए। हम आपको कुछ ही देर में इसका भी पीडीएफ प्रोवाइड करवा देंगे अगर आपको आंसर नहीं मिल रहा है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह में कोई तीन करना है, आपको चार दिए हुए हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर तेरह में आपको कोई दो करना है, ये बड़े क्वेश्चन है दोस्तों, तीन तीन अंक के क्वेश्चन है, आपको कोई दो करना है, लगभग पचहत्तर वर्ड का एक आंसर होना चाहिए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह है, आपको एक क्या करना है, आ फोटोग्राफर, ठीक, आप फोटोग्राफर का आपको क्या करना है, describe the central idea, central idea आपको यहाँ पे करनी है आप फोटोग्राफर की। ठीक, उसी के बाद इसका अथवा भी है a voice of a rain, ठीक, इसका भी आपको क्या करना है, एक सेंट्रल आइडिया बनानी है। इसी प्रकार से आपका ये पंद्रहवां क्वेश्चन रहा। ठीक, इस प्रकार से दोस्तों आपको बता दें कक्षा बारहवीं सेट बी वाले जो कि बहुत देर से क्वेश्चन पेपर के लिए कह रहे थे कि क्वेश्चन पेपर नहीं, यही है आपका क्वेश्चन पेपर। उम्मीद है वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आए। प्लीज़ वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसका पूरा पीडीएफ और और सोल्यूशन पीडीएफ सब आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम के लिंक चैनल के डिस्क्रिप्शन पर है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।